हेलो फ्रेंड्स, सब सबका स्वागत है आपके अपने चैनल अभी Update पर। आज की हम सभी के साथ इंपॉर्टेंट वीडियो में और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं आप सभी के साथ Cbse बोर्ड क्लास 12 के स्टूडेंट्स जो भी एग्जामिनेशन, जैसा कि आप जानते हो इस समय आप सभी कैंडिडेट्स इंतजार कर रहे हो अपने एग्जामिनेशन, जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन आप सभी का होने जा रहा है मैथ्स का। जी हाँ, मैथ्स के एग्जामिनेशन क्लास 12 के स्टूडेंट्स का कंडक्ट होने जा रहा है और वो एग्जामिनेशन है आप सभी का एलेवेंथ मार्च का। जी हाँ, एलेवेंथ मार्च को आप सभी का मैथ्स के एग्जामिनेशन है। तो एग्जामिनेशन में अपीयर होने से पहले आप सभी के लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, जिस वीडियो में डिस्कस करेंगे आप सभी के मैथमेटिक्स में किस तरीके से टॉपर्स अपने आंसर्स को लिखते हैं, जैसे उनको full out of full 80 out of 80 marks दिए जाते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हो मैथमेटिक्स में ये पॉसिबल है कि सभी कैंडिडेट अगर सही लिखेंगे, सही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे या प्रॉपर फॉर्मूले के साथ अपने अपने आंसर्स को प्रेजेंट करेंगे तो डेफिनेटली उनको मार्क्स दिए जाएंगे, अलॉट किए जाएंगे। तो चलिए मूव ऑन करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से आंसर्स को प्रेजेंट किया जाता है। चलिए फिर विदाउट टाइम वेस्ट के मूव ऑन करते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, ये फर्स्ट पेज आप सभी के सामने ये दिख रहा होगा आपके मैथमेटिक्स पेपर का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं और आंसर शीट कैसे स्टूडेंट्स आंसर्स को प्रेजेंट करते हैं। देखिए आप सभी कैंडिडेट्स को मैं बता दूं, देखिए मैथमेटिक्स का पेपर जो होता है थोड़ा सा लॉन्ग एंड वास्ट होता है। Long and vast in terms of हम कहा जाए जिन भी क्वेश्चंस, जिन भी कैंडिडेट्स को क्वेश्चंस आते हैं तो वो डेफिनेटली वो क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं। बस इस बात का ध्यान रखना है आपको मैथमेटिक्स के एग्जामिनेशन में क्लास 12th वाले कैंडिडेट्स, सभी कैंडिडेट्स बात को ध्यान से समझेंगे कि आपको पहले आंसर्स को किन क्वेश्चंस को ज़्यादा अटेम्प्ट करना चाहिए और वेरिएशंस किस में ज़्यादा देना चाहिए। ध्यान से फोकस करिएगा। देखिए फ्रेंड, आपको कोई भी आंसर्स प्रेजेंट करने को आएगा आपको मैथमेटिक्स में और स्टूडेंट्स को क्वेश्चन सॉल्व करने आ रहा है आपको, जब देखिए जब आपका कैलकुलस का हो या फिर डिफरेंशिएबिलिटी का डिफरेंस वाला क्वेश्चन हो, डिफरेंशियल वाला या डिटर्मिनेंट वाला हो या फिर मैट्रिक्स का, किसी भी टॉपिक को अगर आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हो तो आप पहले एटलीस्ट इसको श्योर करिए कि आप क्वेश्चन को जो अटैम्प्ट करो वो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं, मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप स्टार्ट करिए जो लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चंस है, यानी कि 5 मार्क्स कैरी क्वेश्चंस। कौन से क्वेश्चंस को पहले स्टार्ट करिए? 5 मार्क्स वाले क्वेश्चंस को। क्यों, रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि अगर आप एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो तो डेफिनेटली आपको 5 आउट ऑफ 5 मार्क्स वहाँ पे एग्जामिनर आपको दे देगा। किस तरीके से एग्जामिनर आपको मार्क्स देंगे वो आपको पहले बताऊं। देखिए सबसे पहले जैसे कि आपने देखिए ऊपर यहाँ पे कैंडिडेट ने लिखा है सेक्शन डी, क्वेश्चन नंबर उसने डाला और फिर उसके बाद आपको सबसे पहले इसी फॉर्मेट को फॉलो करना है। देखिए क्वेश्चन नंबर, देन आप सभी उसके रिलेटेड अगर फिगर है तो फिगर ड्रॉ करिए और अभी शार्प पेंसिल का यूज़ करना है, नॉट पेन का यूज़ करना है। और साथ साथ दूसरी बात, पहले आप सभी को देखिए जैसे गिवन लिखा गया है, गिवन में आप सभी देख सकते हैं लेट क्या एज्यूम किया गया, let the cone be represented by A B C and the cylinder have a radius and the height Radius and height x and y respectively. तो देखिए जो कुछ भी आपने रिप्रेजेंट किया है यहाँ पे अपने, अ, ग्राफ, अ, के थ्रू, फिगर के थ्रू, तो आप वहाँ पे इसको मेंशन करो उन वर्ड्स में। और then फिर हम लोग देयरफॉर सिमिलरली हम लोग यहाँ पे इस तरीके से मेंशन किया। Then यहाँ सबसे मेन पॉइंट आप ये ध्यान रखिएगा, कोई भी क्वेश्चन करते समय अगर आप प्रॉपर तरीके से फॉर्मूले का यूज़ करते हो, volume of cylinder pi r square h यानी कि पाई आर एक्स, देखिए पाई आर एक्स की, अ, हमने लिया था यहाँ पे वैल्यू, जो भी लिया होगा उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे पुट किया और then फिर हमारा क्वेश्चन यहाँ पे क्या हो गया, अटैम्प्ट हो गया। अटैम्प्ट करने के रिगार्डिंग ये देखिए आपको डिफरेंशिएबिलिटी का जब क्वेश्चन आएगा डिफरेंशिएटिंग करने वाला, तो आपको प्रॉपर तरीके से one equation, second equation, first and second equation proper तरीके से आप लिखेंगे। और ये देखिए आप सभी देखिए कैंडिडेट ने कितना अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया है कि फॉर मैक्सिमा की वैल्यू ये होगी D D V upon d x equal to zero और differentiability equation one with respect to x. आप सभी को एज it is इसी फॉर्मेट का यूज़ करना है कि और लिखते समय बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, स्किप कर देते हैं कुछ पॉइंट्स, तो आपको स्किप नहीं करना है कि आप समझते हो कि एग्जामिनर समझ जाएँगे, एग्जामिनर तो समझ जाएँगे बट आपको प्रेजेंट करना होगा यानी कि लिखना होगा। ये देखिए प्रॉपर तरीके से from the maximum value that is x is equal to two r upon three, इस तरीके से therefore that is the height of the right cylinder with a maximum volume is one upon third height of the cone. तो इस तरीके से प्रॉपर आप प्रेजेंट करिएगा, then definitely आपको मार्क्स दिए जाएँगे एग्जामिनर के द्वारा। इस तरीके से प्रॉपर फॉर्मेट का यूज़ करना है और ये आपको पूरा लिखना होगा। Okay my dear friend, move on करते हैं। देखिए then hence prove होगा, then जाकर आपको examiner full out of full five marks के क्वेश्चन में फाइव मार्क्स देंगे। और बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, इस क्वेश्चन जैसे क्वेश्चन हो गया उसके बाद यहीं से आप आंसर लिखना शुरू कर देते हो सेकेंड आंसर। बट आपको देखिए एग्जामिनर जो कैंडिडेट ने आंसर को प्रेजेंट किया, देखिए कितनी तरीके क्लियरेंस है। फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होने के बाद जो अगर पेज स्किप है बच गया है तो उसको उसने क्या कर दिया, अवॉइड कर दिया है, उस पर कोई आंसर्स नहीं लिखे। नेक्स्ट पेज का उसने यूज़ किया है, देखिए नेक्स्ट पेज में नेक्स्ट फिगर नेक्स्ट पेज में प्रॉपर तरीके से जो पहले गिवन है हमारा। और कोई भी फिगर को ड्रॉ करने से पहले आप याद रखिएगा कि पेंसिल का यूज़ करें और साथ साथ पेपर एकदम जो फिगर बने वो एकदम क्लियर फिगर बने। आपका देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ प्रेजेंट किया गया है कैंडिडेट्स के द्वारा। और then equation का name, then the therefore the required area represented by the A D C B, उसे प्रॉपर तरीके से यहाँ पे मेंशन किया। और फिगर में देखिए ए बी सी, मतलब आपको ये प्रॉपर शो हो रहा है यहाँ से, देखें तो फिर आप देखिए ए बी सी डी यहाँ पे दिख रहा होगा, बी हो गया सी डी, तो ये प्रॉपर ए बी सी डी जो एरिया जो रिक्वायर्ड किया रिप्रेजेंट किया गया उस तरीके से वहाँ पे शो किया गया फिगर के थ्रू। तो आपको ऐसे लिखना होगा। ओके हमारे फ्रेंड, then हमारा जो हमारा जो क्वेश्चन सॉल्व करना होगा, then required area हमारा क्या होगा, कैंडिडेट ने देखिए यहाँ पे भी उसको प्रेजेंट किया है और then question को ये अटैम्प्ट किए हैं, तो आपको भी इसी फॉर्मेट का यूज़ करना है, then उसको आपको अटैम्प्ट करना है। ओके my dear friend, देखिए कोई भी क्वेश्चन हो आप सभी इसी का फॉलो करिएगा।
और देखिए जब डिटरमिन आपका ये मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट वाले जो क्वेश्चंस आएंगे तो इसमें भी स्टूडेंट क्या करते हैं, इसको लिखते नहीं हैं और सोचते हैं कि आपको marks full out of full marks मिल जाएगा, बट ऐसा नहीं है। आपको देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखना होगा। ओके, तो इस तरीके से देखिए सी वन, सी वन में क्या किया गया है, कॉलम 1 में क्या किया गया है, रोज 2 में क्या किया गया है, रो 3 में क्या किया गया है, थ्री माइनस वन, देखिए यहाँ पे सबसे मेंशन किया गया है। तो आपको भी अकॉर्डिंग टू दिस अगर आप लिखोगे तो एग्जामिनर आपको full out of full marks यहाँ पे अलॉट किया जाएगा। देखिए ओके my dear friend, देखिए हेंस प्रूफ यहाँ पे जब फाइनली जब आंसर आप निकालोगे तो बहुत सारे कैंडिडेट यहीं से शुरू कर दें, तो आप इसको मत लिखिएगा। देखिए नेक्स्ट पेज से आप क्वेश्चन नेक्स्ट अटैम्प्ट करेंगे। ओके, देखिए अब कैंडिडेट ने क्या किया, कैंडिडेट जो है बहुत सारे कैंडिडेट इस बात को पहले अपना प्रॉपर माइंड अप जो है सेटअप करके जाएंगे एग्जामिनेशन में अपीयर होने से पहले। सभी कैंडिडेट ध्यान से देखिएगा इस बात को। जैसे कि आप जानते हो इस बार जो सेक्शन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा, there are 5 sections. Okay, how much sections in this examination in the mathematics? There are 5 sections, section A, section B, section C, section D and section E. जो सेक्शन ई वाला होगा, सेक्शन ई आपको केस बेस्ड स्टडी वाले क्वेश्चंस होंगे, एंड ए वाला जो सेक्शन आप सभी का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस हो गए आपके। जो rest of the question B C D बचा, इसमें आप सभी कैंडिडेट पहले इस बात का ध्यान रखिए स्टार्टिंग किससे करेंगे, तो आप कोई सेक्शन डी से स्टार्टिंग करिएगा। आपको एक क्वेश्चन करने में five of five of five marks allot किया जाएंगे एग्जामिनर द्वारा। देखिए 5 मार्क्स, 3 मार्क्स एंड 1 आपके 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन हैं। इन सभी को पहले प्रॉपर टाइम से देखकर यूटिलाइज करके इसको अटैम्प्ट कर लेंगे। देन मूव ऑन करेंगे हम लोग अपने सेक्शन ए की तरफ, क्योंकि सेक्शन ए आप सभी मैं पहले भी बता चुका हूँ कि आप सभी कैंडिडेट को जो 50 मिनट रीडिंग आवर जो मिलता है, आप उसमें कोशिश करिएगा खुद से क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने की, और 50 मिनट में उन क्वेश्चंस को अगर आप अटैम्प्ट कर लेते हो तो डेफिनेटली जो आपको टाइम बचेगा उसको आपको कॉपी में वहाँ पर नोट करना होगा। तो प्रॉपर तरीके से सेक्शन ए वाले पोर्शंस को आप वहाँ पे नोट डाउन कर लोगे कॉपी में। देन मूव ऑन करेंगे हम लोग section number E, that means that is a case study based questions, और उसको भी आप अच्छे से अटैम्प्ट कर सकते हो, आपके पास प्रॉपर टाइम बच जाएगा। देन ओके फ्रेंड, देखिए इस तरीके से आपको प्रेजेंट करना है। ओके, आप सभी देख सकते हो हमारे फ्रेंड कितना क्लियरेंस है इस कॉपी में, और ये साथ साथ यहाँ पे मेंशन किया गया डिफरेंशियल डिफरेंशिएटिंग करते इक्वेशन को आप देखिए with respect to x candidate ने किस तरीके से प्रॉपर लिखा है, और देन यहाँ पे एग्जामिनर आपको मार्क्स यहाँ पे अलॉट किया है। ओके माय डियर फ्रेंड, देख सकते हैं आपको भी इसी तरीके से आंसर्स को प्रेजेंट किया अपने एग्जामिनेशन में। तो आई होप जो चीज़ें मैंने आपको बताना चाहता था मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आंसर्स प्रेजेंट करने अपने एग्जामिनेशन में जब अपीयर होंगे। देखिए ये देखिए ग्राफ को पहले देख लीजिए, ग्राफ को कैसे शो करना है। बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे भी पेन का यूज़ कर देंगे, तो हमें अवॉइड करना है पेन का। हमें पेन का क्या करना है, हमें पेन अवॉइड करनी है, सिर्फ यूज़ किसका करना है, हमें पेंसिल का यूज़ करना है हमें। तो पेंसिल से बनाना है ड्रा और ग्राफ, और ग्राफ में प्रॉपर क्लियरेंस के साथ देखिए जो भी शेडेड रीजन है तो आपको शेडेड रीजन को लाइन से अब या फिर आपका जो भी सिंबल होगा सिंबल का यूज़ करिएगा और उसका यूज़ करके, और साथ साथ ये पॉइंट को स्किप नहीं करना है, यानी कि स्केल बनाना लिखना बहुत ज़रूरी है। स्केल में हम यहाँ जैसे प्रेजेंट करेंगे ऑन एक्स एक्सिस हमने 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 5 यूनिट लिया है, ऑन वाई एक्सिस हम लोगों ने 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 5 यूनिट यहाँ पे भी हमने प्रेजेंट किया है। तो इस तरीके से आपको प्रॉपर स्केल बनाना होगा और स्केल में आपको चीज़ें लिखनी होंगी कि आपने जो यूनिट्स जो लिए हैं, जो गैपिंग है वो कितने की है, एक्स एक्सिस वाला हो या फिर वाई एक्सिस वाला हो। ओके माय डियर फ्रेंड, इस तरीके से आपको इसको प्रेजेंट करना है। तो आई होप सो जो मैं बताना चाहता था आपको मैंने बता दिया। और साथ साथ देखिए सेक्शन ए को करना कैसे, देखिए कैंडिडेट ने सेक्शन ए को भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए सेक्शन ए की बात करें तो कैसे आपको लिखना है, देखिए सेक्शन ए वाले जो क्वेश्चंस होंगे मोस्ट प्रोबेबली जो क्वेश्चंस होंगे सेक्शन ए वाले वो हमारे कैसे होंगे, 1 मार्क्स वाले, तो वन, सॉरी, 1 मार्क्स के तो होंगे ही। और आपको आंसर प्रेजेंट करते समय ध्यान रखिए, देखिए इस तरीके से आपको लिखना होगा। देखिए सी है हमारा और माइनस एट आंसर है, इसे प्रेजेंट करेंगे आप। 0 as it is a particular solution इसका होगा। इस तरीके से आप यहाँ पर लिखेंगे आप प्रॉपर वे में, तो देन डेफिनेटली आपको मार्क्स एग्जामिनर के द्वारा आपके हर क्वेश्चन पे दिए जाएंगे। ओके, तो आई होप सो जो चीज़ मैं बता दिया मैंने आपको, जिस तरीके से आपको आंसर्स प्रेजेंट करने हैं, अगर आप इन सभी चीज़ों को ध्यान से करते हो और इसको फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आप 80 आउट ऑफ 80 मार्क्स आपको मिल सकता है। उसके लिए आप प्रिपरेशन करते रहिए। साथ साथ सभी कैंडिडेट्स को मैंने एक सैम्पल पेपर भी अपने चैनल पर अपलोड किया है, जिन भी कैंडिडेट अपने सैम्पल पेपर की प्रैक्टिस नहीं की है तो जाकर चेक कर सकते हैं और साथ साथ सैम्पल पेपर प्रैक्टिस करते रहिए। और साथ साथ मैंने आपको एक, आपको साथ साथ आपको क्या करना है, जो सेक्शन ए के क्वेश्चंस वहाँ पे मैंने अटेम्प्ट भी कराए हैं आप सभी कैंडिडेट्स को, वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। और पहले क्वेश्चंस के आंसर्स मैं जब दे रहा हूँ उससे पहले आप कोशिश करिए उसके आंसर्स खुद से सॉल्व करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि हाउ मच के क्वेश्चंस जो है करेक्ट। ओके, जैसे आपसे भी पता चल पाए कि आप कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट खुद से कर पा रहे हो। ओके, तो फ्रेंड ये छोटी सी वीडियो थी आपको बताने कि टॉपर्स कैसे आंसर प्रेजेंट करें अपने मैथमेटिक्स मैथ्स के एग्जामिनेशन में, जैसे 80 आउट ऑफ 80 मार्क्स वो गेन कर पाएँ। फिर ये छोटी सी वीडियो को सभी कैंडिडेट पर शेयर कर दिएगा और चैनल अभी Update पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को Subscribe करिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड इंपॉर्टेंट चीज़ें जो भी कुछ आती हैं सबसे पहले आपके चैनल अभी Update पे आपको प्रोवाइड कर जाती हैं। फिर मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching this video, thank you.